गाइज, हम फोटोशॉप का चैप्टर 5 कंटेन कर रहे हैं, जिसमें आज हम फोटोशॉप के सबसे इंपॉर्टेंट टूल्स के बारे में समझेंगे। सबसे पहला टूल समझेंगे हम लासो टूल और दूसरा मूव टूल। इन दोनों का फोटोशॉप के रेस्पेक्ट में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, सो काइंडली आप इसे प्रॉपरली फॉलो करें। सो, सबसे पहले इस टूल्स का उपयोग करने के लिए हम pictures को इंपोर्ट करेंगे डबल क्लिक करके। सिस्टम डायरेक्टरीज में जाए जहाँ पे आपका pictures इंस्टॉल्ड है, multimedia images, just go to heroes. मैं इस तरह के फ़ोटोज़ को इंसर्ट कर दे रहा हूँ। अब मैं इस फोटो के रेस्पेक्ट में आपको बताता हूँ कि आप इस लासो टूल का उपयोग इस फोटोज में किस तरह से कर सकते हो। सपोज करें कि इस फोटो का बैकग्राउंड आपको चेंज करना है, तो आप लासो टूल से कैसे करोगे। स्पेशली लासो टूल का काम है किसी भी इंटायर एरिया को सेलेक्ट करना। तो आप चाहते हो कि हम बैकग्राउंड को चेंज करें, तो मीन्स लासो टूल की मदद से आप बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर सकते हो। आप चाहते हो कि इस एक्टर के ड्रेस को मैं चेंज करूं, तो लासो टूल की मदद से आप एक्टर्स के ड्रेस को चेंज कर सकते हो। Clear? So guys, lasso tool का मतलब ही है कि आप किसी भी इंटायर एरिया को सेलेक्ट कर सकते हो और सेलेक्ट करने के बाद आप जो भी वर्क करोगे, आप जिस एरिया को आपने जिस एरिया को सेलेक्ट किया लासो टूल की मदद से, उतना ही एरिया पे वर्क होगा। जैसे कि आ, मैं इसका बैकग्राउंड चेंज करके आपको बताता हूँ, आप मुझे प्रॉपरली फॉलो करें। गाइज, आप एक बिगिनिंग पॉइंट सेट करें जहां से आप सेलेक्ट करना शुरू करना चाहते हैं। सिंपली एक बार वहां पे क्लिक करें, उसके बाद माउस के बटन से हाथ हटा दे और सिर्फ माउस के बटन माउस को स्क्रॉल करें आगे की तरफ। ध्यान से देखें, जैसे ही मैं आगे की तरफ मूव करूंगा, अब मैं चाहता हूं क्या इसे मैं गोलाकार रूप में सेलेक्ट करूं, यानी कि जैसा इसका फेस का शेप है मैं उस शेप में इस लासो टूल से इसको सेलेक्ट करूं। तो जैसे मुझे यहाँ से इस लासो टूल को मोड़ना होगा तभी जाके ये इसके फेस में सेलेक्ट होगा। तो मैं यहाँ पे दोबारा क्लिक करूँगा, फिर बिना क्लिक किए हुए आगे बढ़ूंगा, फिर मुझे यहाँ से फिर से मुड़ना है तो फिर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। गाइज, लासो टूल का वर्क स्पीडली किया जाता है। आप धीरे-धीरे अगर कोशिश करोगे ऐसा करने का तो लासो टूल आपका ऑटोमेटिक डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो सिंपली आप आगे की तरफ बढ़ते जाएं, जहाँ से आपको मोड़ना है वहाँ पे माउस का बटन दबाएं और जहाँ से आपने शुरू किया है वहाँ पे उस लासो टूल को लाकर मिला दे। तो मैंने जहाँ पे शुरू किया है मैं वहीं पे जा रहा हूँ इसको मिलाने।
इस तरह से मैं मैंने अपने लासो टूल के टर्मिनल को आगे की ओर बढ़ाया और फिर जहाँ मैंने शुरू किया था फिर मैंने वहाँ पे मिला दिया। तो आपका लासो टूल जब एक्टिवेट हो जाए तो ये जो आप बटरफ्लाई रिंग देख रहे हो, ये लासो टूल एक्टिवेशन का आइडेंटिटी है, मींस आपका लासो टूल प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो जहाँ से हमने शुरू किया वहाँ पे हमें लासो टूल को मिला देना है इस तरह से। अब आप चाहते हैं कि इस इंटायर एरिया का हम कलर को चेंज करें, तो आप कैसे चेंज करेंगे? आप बैकग्राउंड का कलर चेंज करना चाहते हो तो ये जो आप देख रहे हो टर्मिनल विंडो कलर का, ये फोरग्राउंड का है और ये ब्लैक वाला बैकग्राउंड का है। तो सिंपली आप जैसा बैकग्राउंड में कलर चाहते हैं आप वैसा कलर्स को चूज कर ले। जैसे कि मैं ऐसा कलर चाहता हूँ तो मैं इस तरह के कलर्स को चूज कर लेता हूँ और फिर कीबोर्ड से डिलीट बटन को प्रेस करें। ऑटोमेटिक आपने जिस एरिया को चूज किया उस एरिया का बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। अब जो भी डिस्ट्रैक्टेड एरिया बचा हुआ है आप उस एरिया को प्रॉपरली लासो टूल की मदद से इस तरह चूज करें ऐसे, और फिर इसको इस तरह से मिलाते हुए फिर से डिलीट बटन दबाए। फिर अब इस एरिया को मैं चूज कर रहा हूँ ऐसे, और फिर इस एरिया में मैंने लासो टूल को दोबारा मिलाया, फिर मैंने डिलीट बटन दबा दी। और फिर ये जो डिस्ट्रैक्टेड एरिया बचा हुआ है इस एरिया को भी मैं अच्छी तरह से सेलेक्ट करूँगा ऐसे, आगे की तरफ बढ़ते जाए, जहाँ से आपको टर्न करना है बस सिंपली वहाँ पे माउस का बटन दबा दे और जहाँ से आपने शुरू किया है फिर से वहीं पे लाकर उसको किसी भी तरह से मिला दे। जब ये मिल जाएगा तो बटरफ्लाई इस तरह से जब रिंग होने लगे तो माउस का बटन, माउस सॉरी कीबोर्ड से डिलीट बटन को इस तरह से प्रेस कर दे। फाइनली अगर ये pictures कंप्लीट हो गया तो इस बटरफ्लाई रिंग को डीएक्टिवेट करें, राइट क्लिक करें और डीसेलेक्ट ऑप्शंस पे क्लिक करें। अब आप चाहते हैं कि फाइनली इस pictures को मैं कंप्यूटर्स में सेव करूँ फाइनल फॉर्मेट में, तो इसको जेपीजी में कन्वर्ट करना होगा आपको। ऐसा करने के लिए आप फाइल में जाए, सेव एज ऑप्शंस को चुने, एक्सटेंशंस को चेंज करें, दैट इज़ जेपीजी। अगर जेपीजी में पहले से है तो कोई बात नहीं, आप जेपीजी में ही इसको रहने दें और एक्सटेंशनली इसका नाम आप कुछ भी रख सकते हैं और इसको सेव कर ले अपने लोकेशंस को सेट करके। अब ये pictures आपका फाइनली बैकग्राउंड चेंज रूप में सेव हो चुका है। Clear? So thanks for watching my videos guys, have a great day.